Hey everybody, welcome back to the channel guys and इस वीडियो में हम लोग 5 ऐसे question answer के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आपके मन में कभी न कभी आया ही होगा मैंने इसका काफी सारे parts बना डाले हैं जहाँ पर मैंने आपके मन में कुछ सवालों के answer दिये थे तो इस वीडियो में मैंने 5 कुछ ऐसे questions को बनाया है जो कि आपके मन में आया ही होगे बहुत जादा interesting ये वीडियो होने वाली है जादा मैं आपका time waste करूँगा नहीं और सीधा हम लोग सबसे पहले question की तरफ चलते हैं सबसे पहला question किया वेविक का जो natural predator है कुदरती सिकारी है वो किया वेविक से भी बड़ा है अब देखो ये बात तो हमें बताया जा चुका है कि जो वेविक है उसका भी एक कुदरती सिकारी है पर वो कौन है ये हमें नहीं बताया गिया है जरूरी नहीं है कि वेविक का जो प्रेडिटर होगा वो वेविक से भी बड़ा होगा वो छोटा भी हो सकता है एक example के तुरू आपको मैं समझाने की कोसिस करता हूँ जैसे कि आप सभी को पता होगा कि कोई भी body होती है जो कि मर चुका होता है तो दीरे दीरे जो कीले है वो उसे खाने लगते हैं तो छोटे छोटे जो कीले है वो खाते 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 पूरा body को खा जाते हैं उसी तरह से जो वेविक है उसका भी कोई अगर नेचरल प्रेडिटर छोटा होगा तो वो वेविक को दीरे दीरे खाते खाते पूरा कही पूरा खतम कर देगा या फिर किया पता वेविक से कोई बड़ा भी हो सकता है वेविक से अगर बड़ा होगा तो वो तो आराम से वेव के अंदर चला जाता है जब वो älltि मेट्रिक्स के अंदर जाता है तब हमें BansLam के पास देखने को मिलती है आप लोगों को अभी दिक रहाओगा अपने स्क्रीन पर वहां पर पूरा का पूरा ही आ जाता है जबूस्टी तो जादा इसमें कोई दिमाग लगाने वाली वात नहीं है वो सिर्फ एक मिस्टेक था एनिमेशन का एक एरर था अगला जो question है वो आपके मुन में आया ही होगा कि आखिर Grandpa Max का hand जो है वो cut कैसे हुआ अगर आप लोगोंने Ben 10 Classic में Ben 10,000 का episode देखा होगा तो वहाँ पर Grandpa Max का hand था वो cut था यानि कि एक अलग तरह का machine जैसा कुछ बन गया था Grandpa Max के हाथ में उसके बाद Alien Extinction मुवी में भी हमें देखने को मिला कि Grandpa Max का जो हाथ था वो cut था और वहाँ पर अलग अलग तरह के weapons भी add हो रहे थे मतलब कि Artificially Grandpa Max का hand था जिसमें काफी कुछ changes भी हो सकते हैं देखो क्या हुआ होगा Grandpa Max का कभी न कभी हाथ जो है वो damage हुआ होगा जिसके कारण Galvins ने Grandpa Max के हाथ में काफी अच्छे अच्छे technology को बना कर उनके हाथ को बहुत अच्छा कर दिया होगा ताकि Grandpa Max कभी भी उनको हाथ की जरुवत पड़े तो उसका हाथ आ जाए उसके बाद उनको किसी चीज़ की जरुवत पड़े गन की तो गन भी आ जाए या फिर काफी अच्छे अच्छे जो technology है उसको use करकर Grandpa Max का जो हाथ है उसमें changes करे गए हैं तो यहाँ पर कुछ हुआ होगा कभी फ्यूचर में या फिर कभी भी हुआ होगा कि Grandpa Max के हाथ में cut लग गई होगी अगला जो question है वो आपके मन में आया ही होगा कि Gwen के mana power से Chroma Stone को कुछ भी नहीं हुआ था अगर आप लोगों ने देखा होगा एक फिसोड जहां पर हमें Gwen and Ben जो है वह लड़ते हुए दिखते हैं तो Gwen अपने mana से पूरा का पूरा जो Chroma Stone है उसको पकड़ लेती है अगरेगर को कोई भी डेमेज नहीं पहुचा था मैना पावर से इसके अलवा अगर आप लोगों ने बैंटेन अल्टिमेट एलियन्स को अच्छे देखा है तो aktे अल्टिमेट एलियन्स के लास्ट एपीसोड में जब ग्वेन जो है अपने मैना पावर फेकती है क्रोमा स्टोन के उपर तो क्रोमा स्टोन एब्जॉब कर लेता है मैना को मतलब कि क्रोमा स्टोन को भी कुछ नहीं होगा मैना से तो हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि कुछ ऐसे एलियन्स होंगे जो कि Gwen के मेना से कुछ भी नहीं होता होगा उनको और गैस एक और question जो है वो आया ही होगा कि Kyber के ship में आप लोगोंने Ben 10 के काफी सारे aliens के skeleton देखे होंगे head देखा होगा ultimate humongousaur का आप लोगोंने head देखा होगा तो वो आखिर क्या चीज दे तो वो अगर असल में एक trophy था जो कि Kyber को मिलाता Kyber जो है वो एक सिकारी है मतलब कि वो सिकार करता है तो उसको काफी ज़्यादा trophies मिलती है और वही trophies को वो अपने ship में सजाता है वो सब trophies जो कि Kyber को मिली गई है और आप लोगोंने काफी ऐसे देखाई भी होंगे बैन के अलियन्स मैं एक फोटो चिप का दूँगा वहाँ पर आप लोगों को अच्छे से देखने को मिल रहा होगा कि खाइबर के सीप में कौन-कौन से अलियन्स के क्या-क्या चीजे हैं तो ये कुछ पांच ऐसे कोश्चन थे जो कि आपके मन में कभी न कभी आया ही होगा और अगर नहीं भी आया होगा तो मैंने उनको सॉल्व कर दिया इससे पहले भी गईस मैंने काफी जादा कोश्चन पर आंसर दिये हुए हैं अगर आप लोगों ने नई देखा है तो आप मेरे चैनल के प्ले लिस्ट में जाना वहाँ पर आपको एक कोश्चन सीरीज करके मिलेगा वहाँ पर आपको काफी ज़्यादा कोश्चन के आंसर मिलेंगे तो जाकर आप लोग ज़रू देखना और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर अगर आप लोग नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल लेकिन को प्रेस कर दीजिए